हाँ जी, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। और आज की क्लास थोड़ी स्पेशल, क्योंकि ये क्लास है आपका फर्स्ट क्लास, फर्स्ट क्लास। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं अपने एक सब्जेक्ट के बारे में। आयुषी, यहां से आपको काफी इंफॉर्मेशन मिलेगी बेटा। Business Economics वाला फर्स्ट क्लास आज हम चालू कर रहे हैं बेटा। नोटबुक लेके बैठ जाओ, लिखते रहेंगे और समझते रहेंगे इस पार्ट को। तो Business Economics के बारे में बात करने वाले हैं, साथ ही साथ हम बात करने वाले हैं Business Economics के साथ में आपकी जनरल इकोनॉमिक्स के बारे में। तो जनरल इकोनॉमिक्स, ताकि तुम्हें ये समझ में आ सके कि डिफरेंस क्या है और क्या है कुछ नया। Let's start with this part, बात करते हैं। लेकिन इकोनॉमिक्स को स्टार्ट करने से पहले आज मैं कुछ बेसिक वर्ड्स के ऊपर आऊंगा। मतलब पहली बात तो वो स्टार्ट करेंगे कि इकोनॉमिक्स हमारा सब्जेक्ट जो है वो हमारा फेवरेट कब बन पाता कब नहीं बन पाता, क्या रीजंस हैं इसके पीछे। पहला पहला पार्ट बेटा, ऑलवेज रिमेंबर, इकोनॉमिक्स में जब तक आपको रीजंस नहीं समझ में आएंगे, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट बेटा पूरी तरह रीजन बेस्ड है। अगर रीजन नहीं तो इकोनॉमिक्स नहीं, क्योंकि रीजन इज इकोनॉमिक्स में जो रीजन दिए गए हैं वो दिए हैं आपके इकोनॉमिस्ट ने। इकोनॉमिक्स में जो भी आप पढ़ते हो बेटा वो सारा का सारा कंटेंट किसी ने घर बैठ के नहीं लिखा, ये सारा का सारा कंटेंट इकोनॉमिक्स की रिसर्च है, इकोनॉमिक्स की थ्योरीज है। वही रिसर्च वही थ्योरीज जो इकोनॉमिस्ट ने दी है वही आप पढ़ रहे हैं एज it is, उसे चेंज भी नहीं किया गया। तो इकोनॉमिस्ट जब कोई भी बात बोलते हैं तो वो बिना रिसर्च या बिना फैक्ट्स के नहीं बोलते हैं, बिना रीजन के नहीं बोलते हैं। तो बात करते हैं, हमारा कंटेंट है Business Economics, लेकिन साथ ही साथ मैं बताऊंगा मैं जनरल इकोनॉमिक्स के बारे में। A part which is which contain 60 marks, 60 number का पार्ट और तैयारी है ऑब्जेक्टिव। तो कॉमन सी बात समझ के देखना भैया कि जब जैसी प्रिपरेशन करनी, जैसा एग्जाम आने वाला है वैसी प्रिपरेशन भी होनी चाहिए और प्रिपरेशन आपकी डायनामिक होनी चाहिए। दूसरी बात, before starting the subject, yes Kaustubh, before starting the subject मैं कुछ बातें करने वाला हूं। बीसीके बेटा, बीसीके बिजनेस कॉमर्शियल, उसे अलग से सेपरेट डील करेंगे हम लोग। 40 मार्क्स का बीसीके उसे सेपरेट डील करेंगे because that part is different. लेकिन इस यूनिट नंबर वन के अंदर आप अपने बीसीके का कंसेप्ट भी सीखने वाले हो, इसी से कनेक्टेड पार्ट है वो वाला। पहली बात, जनरली एक, एक कॉमन क्वेश्चन बच्चों का आता है कि सर क्वेश्चन की टाइप जो होती है, क्या क्वेश्चन की टाइप वही होती है जो हम जानते हैं कि सिंपली चार ऑप्शन दिए गए हैं और एक आंसर टिक करना है, इसी को ऑब्जेक्टिव बोलते हैं? आंसर इज नो। और ऐसा अज्यूम भी मत करना एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन मिलने वाले हैं, क्योंकि रीजन इज ऐसे क्वेश्चन आउट ऑफ 60 क्वेश्चन आपको मिलेंगे मैक्स टू मैक्स चार से पांच, टोटल चार से पांच क्वेश्चन मिलेंगे। इन्हें हम बोलते हैं स्ट्रेट क्वेश्चन। स्ट्रेट क्वेश्चन That is जिनका आंसर चार ऑप्शन में से सिर्फ एक ही ठीक होता है, उसे हम बोलते हैं स्ट्रेट क्वेश्चन। तो ऐसे क्वेश्चन पूरे एग्जाम में से चार से पांच मिलते हैं और बच्चे गलतियां यहीं करते हैं कि बोलते हैं अरे ये तो वही वाला आ गया, आंसर इज नो। मैक्सिमम आपके पास में आपके पेपर का अराउंड 60 में से 45 मार्क्स के question, minimum 45 marks, that can be 50 marks also. 45 marks के क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ आते हैं बेटा, उसको बोलते हैं most appropriate. Most appropriate that means आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस के अंदर, जहां पर क्वेश्चन के अंदर आपका एक नहीं एक से ज्यादा ऑप्शन ठीक मिलेंगे। मतलब क्या मतलब सर कि क्वेश्चन में एक से ज्यादा आंसर ठीक है? हाँ, मतलब एक दो तीन, नॉर्मल सिंगल हुआ तो स्ट्रेट क्वेश्चन बोलते हैं उसको। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन कौन से आएंगे जहां पर आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चूज करना पड़ेगा, व्हिच मींस दैट आपके क्वेश्चन में आपको बताना पड़ेगा कि आंसर ए ठीक या बी ठीक है, दोनों ठीक, but which one is most appropriate which you have to choose, that is the question is known as the most appropriate one. और सबसे ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में यही वाले आते हैं। उसके बाद नंबर आता है कैटेगरी नंबर थर्ड का। थर्ड कैटेगरी हम बात करते हैं किसके बारे में, अपनी ग्राफिकल क्वेश्चन। एग्जामिनर आपके पास में ग्राफिकल क्वेश्चन भी डालता है। ग्राफिकल क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि ग्राफ से आपके पास में वो अगेन ग्राफिकल क्वेश्चन भी स्ट्रेट क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, गो ग्राफिकल क्वेश्चन भी आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट बेस पर ही मिलने वाले हैं। तो ये सोचना कि मुझे आंसर मिल गया तो आंसर करेक्ट है, आंसर इज नो, आप गलती करके आने वाले हैं। Next one is Payal, welcome बेटा। तो नेक्स्ट वन क्या बोला, most appropriate graphical question. First question straight question, second is most appropriate, third one is graphical question. Graphical question में वो आपसे स्ट्रेट आंसर पूछ सकता है। स्ट्रेट मतलब समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं, वहां पर थ्योरेटिकल आंसर दे सकता है आपको। नंबर टू, वहां पर वो आपको इक्वेशन दे सकता है या वो कोई वैल्यू दे सकता है। तीन तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं आपके पास में। नेक्स्ट कैटेगरी पे आता हूं, कैटेगरी नंबर फोर। फोर इज जहां हम बात करते हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के बारे में। एग्जामिनर एग्जाम में कम से कम ज्यादा नहीं तो तीन से चार question, three to four question numerical आने वाले हैं, क्योंकि टारगेट ये नहीं है कि पास होना है। पास होना है तो सिंपल सी बात भैया, मोस्ट अप्रोप्रिएट तैयार करो, पास हो जाओगे। पासिंग के लिए नहीं भाग रहे हम लोग, हमें स्कोर करना है, पूरे नंबर चाहिए, हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाले। वो तभी है जब आप समझोगे कैटेगरी कौन कौन सी है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन एग्जाम में पक्का मिलने वाले हैं। न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आपकी ऐसी होनी चाहिए कि आपको न्यूमेरिकल सोल्व ना करना पड़े। न्यूमेरिकल सोल्व करने बैठ गए तो वही समझ लो वो पुरानी प्रिपरेशन करते हुए आ रहे हो आप। न्यूमेरिकल आपको फिंगर टिप्स पे आने चाहिए। सर क्या बात कर रहे हैं, ऐसा होता है? एग्जैक्टली ऐसा होता है, और वही टेक्निक से पढ़ाने वाला न्यूमेरिकल क्वेश्चन। कि क्वेश्चन पढ़ा और मैं न्यूमेरिकली आंसर बता पाऊंगा, आंसर कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। लास्ट वन इज दो क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन पक्का हमेशा मिलते हैं, उनको बोलते हैं स्टेटमेंट क्वेश्चन। स्टेटमेंट क्वेश्चन का मतलब होता है बेटा एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन ऐसे आएंगे जहां पर आपसे पूछा जाएगा which statement is correct and which is incorrect. और ये स्टेटमेंट क्वेश्चन हमेशा स्टेट क्वेश्चन फॉर्म में होता है। स्टेट क्वेश्चन फॉर्मेट का मतलब सर करेक्ट इनकरेक्ट, बट आपके पास स्टेटमेंट दी जाएंगी, आपको किसी करेक्ट स्टेटमेंट या इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है, और वो तभी पॉसिबल है जब बच्चों ने पूरी बुक को डिटेल में पढ़ा हो, पूरे कंसेप्ट उसे विद रीजंस याद हो, तभी वो उस टॉपिक को टिक कर पाएगा, क्वेश्चन को टिक कर पाएगा। तो एग्जाम में सोचने का मतलब, जहां बच्चे सोचते हैं कि सिर्फ क्वेश्चन एक टाइप का होता है, आंसर इज नो। आपके क्वेश्चन इन पांच कैटेगरी से मिलकर बनते हैं और यही पांच क्वेश्चन की कैटेगरी, पांचों की पांचों कैटेगरी एग्जाम में आने वाली है। मैक्सिमम फॉर्मेट कौन सा रहता है? The maximum part is of most appropriate one. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी के जो क्वेश्चन हैं वो नहीं आएंगे, 15 मार्क्स में वो क्वेश्चन आ जाएंगे। अगर मोस्ट अप्रोप्रिएट 50 नंबर का हुआ तो बाकी 10 नंबर में आएंगे, तो ये 45 मार्क्स का हुआ तो बाकी 15 मार्क्स के अंदर आएंगे। That is the main part, ठीक है। तो ये बात थी हमारे पास में क्वेश्चन एग्जाम में आने कैसे वाले हैं। अब मैं बात करता हूं हमारे सिलेबस के बारे में, and let's start with the first unit. The first unit is business economics. अब एक मुद्दा मैंने यहां पे लिखा, मैंने लिखा business economics versus general economics. Why I am writing this word B economics versus general economics, तो सर क्या ये सेम है? Answer is no. Normally जब आप ये बोलते हो कि जनरल इकोनॉमिक्स, तो आपने आज तक जो इकोनॉमिक्स पढ़ी है आज तक, that economics was known as general economics. वो इकोनॉमिक्स हमारी इकोनॉमिक्स थी जनरल इकोनॉमिक्स, वो इकोनॉमिक्स थी जनरल इकोनॉमिक्स। अब आप पढ़ने वाले हो बिजनेस इकोनॉमिक्स, तो, तो क्या सेम होगी? Answer is no. Economics की बहुत सारी वैरायटीज हैं, बहुत सारी ब्रांचेज हैं बेटा, और बहुत सारी ब्रांचेज में से सबसे जो इंपॉर्टेंट ब्रांच है and that is called applied economics. Applied economics जो है बेटा, अप्लाइड का मीनिंग समझो। देखो मैंने रीजन, मैंने बोला इकोनॉमिक्स रीजन बेस्ड है, इसलिए मेरे कहने का पर्पज ये था कि इकोनॉमिक्स जब भी पढ़ोगे, चाहे वो ग्राफ पढ़ो, इक्वेशन पढ़ो, न्यूमेरिकल करो, थ्योरी करो, हमेशा आपको रीजन पता लगाना है। अगर इक्वेशन भी लिखी तो इक्वेशन में प्लस और माइनस भी क्यों आया, समझना। ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कर रहे हो तो ग्राफ की कर्व की शेप बदल क्यों रही है, क्यों शेप को और नहीं बना सकते, क्या रीजंस हैं, कौन सा पॉइंट क्या डिफाइन करता है, ये पूरा पार्ट यहां पर आता है। दूसरी बात, ये इकोनॉमिक्स वो इकोनॉमिक्स नहीं है, रीजन इसका बताता हूं क्यों। Because B economics is a part of applied economics. Applied economics का मतलब होता है दुनिया के अंदर वर्ल्ड वाइड जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है, जितनी बड़ी बड़ी एमएनसीज हैं, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन, आज भी जिस इकोनॉमिक्स को अपनी बिजनेस के अंदर डिसीजन मेकिंग के लिए यूज करते हैं, प्रैक्टिकली यूज करते हैं, that branch of applied economics is called business economics. और जब मैं बोलता हूं इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स इसी भी इकोनॉमिक्स का पार्ट बनता है बेटा जनरल इकोनॉमिक्स। जनरल इकोनॉमिक्स का मतलब आप जो पढ़ रहे हो आपको लग रहा है कि आपके चैप्टर्स के नाम वही दिए गए हैं, लाइक डिमांड एंड सप्लाई, ओ अच्छा इसलिए चैप्टर के नाम है। कोई तुम्हें ये बोले ना कि बेटा ये इकोनॉमिक्स वही है जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी, तो आंसर इज नो।
उसे क्लियर कट मना कर देना कि नहीं भाई, अगर इकोनॉमिक्स सेम होती तो यहाँ पर आपके इसके मार्क्स को बढ़ा के नया इकोनॉमिक्स लॉन्च नहीं करते। तो डिमांड एंड सप्लाई का कंसेप्ट दिया गया है सर, लेकिन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी तो आता है सर, मार्केट स्ट्रक्चर की बात भी तो कर रहा है, क्या ये टॉपिक वो नहीं जो हमने पहले पढ़े हैं? मैंने कहा हाँ पढ़े हैं सर, एक नया चैप्टर डाल दिया बिजनेस साइकिल के नाम से, तो क्या हमने चैप्टर पढ़े हैं तो क्या चैप्टर सेम टू सेम हो गए? Answer is no, because economics word आ रहा है साथ में, इसलिए कहने का पर्पज क्या है, सुनना ध्यान से। अब देखो मीनिंग समझते हैं, रट्टा नहीं मारेंगे, सीखते हैं। इकोनॉमिक्स की इन्हीं ब्रांचेस को, इन्हीं थ्योरीज को, इन्हीं इकोनॉमिक, इकोनॉमिक थ्योरीज हैं, डिमांड के रिगार्डिंग कंसेप्ट, सप्लाई वाला, प्रोडक्शन, कॉस्ट, इन्हीं के कंसेप्ट को बिजनेस जब अपनी डिसीजन मेकिंग के करता है, अपने डिसीजंस के लिए यूज करता है, that branch of applied economics is known as business economics. इसीलिए आपके हर एक चैप्टर के अंदर आपको कुछ ना नया मिलने वाला है जो आपने आज से पहले कभी भी नहीं पढ़ा हुआ। चले let's start with the part. अब हम चालू करते हैं अपने फर्स्ट पार्ट से और हम स्टार्ट कर रहे हैं, हेडिंग बनाओ, लिखो बिजनेस इकोनॉमिक्स। साथ साथ समझते चलेंगे, कोई भी डाउट लगेगा, कोई भी question, you can ask any question if you have, कोई भी डाउट लगे सीधा मुझसे पूछ सकते हैं आप लोग। Let's start with the part B economics होता क्या है। हम चैप्टर पढ़ रहे हैं introduction. The first one is introduction, और इंट्रोडक्शन के अंदर इंट्रोडक्शन का पार्ट दो पार्ट में आता है। Number one is called the nature and scope, nature and scope. और ये नेचर और स्कोप हमारा वो नेचर स्कोप नहीं है जो आपने सिर्फ इकोनॉमिक्स का सीखा था। The nature and scope of business economics, B economics का नेचर एंड स्कोप, और which is very very which totally different I can say. Same word दिखेंगे लेकिन वो सेम वर्ड का मीनिंग वो नहीं निकलेगा, अलग मीनिंग निकलने वाला है। Let's start with the part, write the first definition. लिखते हैं B economics. Write the definition, I am just writing the word, लिखो refers to, B economics refers to, note करना चालू करो, लिखो that branch, business economics is that branch. किसकी ब्रांच है ये? It is a part of the branch of applied economics. Like your statistics, आप स्टैट पढ़ के आ चुके हैं, mean, median, mode, remember that is also a part of applied economics बेटा। इकोनोमेट्रिक्स, सर इकोनोमेट्रिक्स क्या होता है? इकोनोमेट्रिक्स जो इंडिया के अंदर जब सर्वे किया जाता है, इंडिया में अगर कंपनी सर्वे करती है तो सर्वे करने के लिए गवर्नमेंट सर्वे करती है, गवर्नमेंट करती है, कंपनीज करती है, उस सर्वे को करने के लिए जिस इकोनॉमिक्स, जिस अप्लाइड इकोनॉमिक्स की ब्रांच को वो यूज करते हैं, that branch is called econometrics. Statistics कहां काम आती है पता है? आइडिया कुछ, mean, median, mode, dispersion, correlation, ये पढ़ते हो मैथ्स के पार्ट के अंदर। सर ये कहां पे काम आता है?
ये स्टैट की पार्ट बेटा प्रैक्टिकल समझो इस पार्ट को। स्टॉक मार्केट सुना है ना नाम? Stock market mean, median, mode, dispersion, correlation पे काम करता है स्टॉक मार्केट। अब मुझे बताओ प्रैक्टिकली मीन कहां निकालोगे, मोड कहां निकालोगे? मोड क्या डिनोट करता है? द मैक्सिमम वैल्यू, कितनी बार फ्रीक्वेंटली अकर हुआ। रिमेंबर डिस्पर्शन गैप को बोलते हैं, कोरिलेशन रिलेशन को बोलते हैं। तो स्टॉक मार्केट में स्टॉक आपस में कनेक्टेड कैसे हैं ये चेक करने के लिए कोरिलेशन निकालते हैं, वहां पर निकलता है, ताकि वहां पर एक एक कंपनी के प्राइस चेक नहीं करते हैं। वहां पे वो लोग क्या करते हैं, वो प्रैक्टिकली अपनी कंसेप्ट को अप्लाई करते हैं, कोरिलेशन को अप्लाई करते हैं और आंसर निकल के आ जाता है। सेम डिस्पर्शन कि कंपनी के स्टॉक के अंदर, शेयर के अंदर कितना गैप है सेकंड कंपनी से, ये गैप क्यों क्रिएट हुआ, तो इसके लिए फाइंड आउट करते हैं डिस्पर्शन। तो ये कंसेप्ट प्रैक्टिकली अप्लाई होते हैं। तो आपका स्टैट वाला जो पार्ट है which this is that will be applied in stock market, stock exchange में अप्लाई होता है। लेकिन बी इकोनॉमिक्स वो ब्रांच है जो हर एक जगह अप्लाई होती है, हर एक कंपनी में अप्लाई होती है। नोट करते हैं, लिखो refer to that branch of applied economics, कौन सी लिखो, which deals with, नोट करो फिर तोड़ेंगे इसको, which deals with, जब तक तोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं, लिखो which deals with how the business organization, लिखना चालू, how the business organization, we can say business enterprises, पहले लिखेंगे फिर समझेंगे पार्ट को, ठीक है, हर एक वर्ड समझेंगे। That business, how the business organizations makes their decision, makes their decision, लिखो with the help of, with the help of, लिखो इकोनॉमिक थ्योरीज। आपके फर्स्ट चैप्टर में आपका कंप्लीट सिलेबस छुपा हुआ दिखाऊंगा आपको मैं। तो with the help of economic theories, इतना काफी है नहीं, and other tools, other tools. तो I am writing the word economic theory बेटा, इसी इकोनॉमिक थ्योरी को नाम दिया जाता है जनरल इकोनॉमिक्स। तो मतलब जो आपके चैप्टर के नाम आपको सेम दिख रहे हैं उसका रीजन ये है कि Business Economics भी क्या करता है, बिजनेस भी क्या करते हैं, इकोनॉमिक थ्योरी को यूज करते हैं। अब एग्जांपल मान लो, think about once, if a company, like example me, if a company wants to introduce a new project, company wants to introduce a new project, एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च करना है, प्रोडक्ट लॉन्च करना है, can you please tell me कि मार्केट में डिमांड कितनी है, सप्लाई कितनी होगी, उसका कॉस्ट कितना पड़ रहा है, उसका प्राइसिंग कितना रहेगा, प्रोडक्शन कैसा है, मार्केट कैसी है जिसमें सामान बेच रहे हैं, क्या इन चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन लेना मैंडेटरी है नहीं उसके पास में? ऑब्वियस है। सिर्फ पढ़ना काफी है नहीं, प्रैक्टिकल एप्लीकेबल को बोलते हैं अप्लाइड इकोनॉमिक्स बेटा। हालांकि और बता देता हूं हिंट के लिए, यही अप्लाइड इकोनॉमिक्स बेटा आपके ग्रेजुएशन में नहीं आती, मास्टर्स में आती है, लाइक एमबीए, एमकॉम, वहां जिस इकोनॉमिक्स का नाम है उसको बोलते हैं अप्लाइड इकोनॉमिक्स। उसी का सेकंड नाम है मैनेजरियल इकोनॉमिक्स। अगर चाहो तो गूगल पे चेक कर लेना। तो आपका इंस्टीट्यूट इतना बेवकूफ नहीं है कि वो बोलेगा अच्छा बच्चों को इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा दो। Answer is no. Managerial economics पढ़ रहे हो which is a part, which is a subject of masters MBA, remember MCom, not only India only, Dubai, even Kuwait, बाकी कंट्रीज के अंदर भी ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, which is called managerial economics, which is practically applicable. Next पे आता हूं, तो वर्ड क्या लिखा, what is economic theory? Again the write the word economic theory का मतलब वही हुआ जो आपके चैप्टर के नाम है, like the demand and supply, demand and supply, दोबारा लिखा मैंने cost and production, market structure, या we can say price determination in market structure. ऐसे चैप्टर के नाम लिख रहा हूं आपके पास में। Next, business cycle. Business cycle मतलब भाई बिजनेस कैसे फ्लक्चुएट होता है इकोनॉमिक पॉलिसी के अकॉर्डिंग। इकोनॉमिक थ्योरी को यूज करके और किसको, अदर टूल्स का मतलब समझते क्या होता है, लिखो। अदर टूल्स का मतलब है बेटा आपका अकाउंटेंसी, आपका मैथमेटिक्स। क्या बात कर रहे हो, क्या बिजनेस सिर्फ इकोनॉमिक्स यूज करता है? नहीं सर, मैथ्स भी यूज करता है। वो अकाउंटेंसी की थ्योरी को भी यूज करता है, अकाउंटेंसी, वो इकोनॉमेट्रिक्स भी यूज करता है रिसर्च करने के लिए, सर्वे करने के लिए इकोनॉमेट्रिक्स भी यूज करता है, वो स्टैटिस्टिक्स भी यूज करता है। तो ये टूल्स इकोनॉमिक्स से अलग हैं, लेकिन बिजनेस क्या करते हैं आप देखो, मीनिंग समझते हैं, दोबारा नहीं, मीनिंग समझते हैं, फिर मैं क्वेश्चन पूछने वाला आप लोगों से। मेरी पहली बात, B economics, business economics, applied economics की ही ब्रांच है। लाइक टेल मी, मैथ्स को यूज करते हो प्रैक्टिकली? हाँ करते हैं। अकाउंट्स को यूज करते हो प्रैक्टिकली? हाँ करते हैं। प्रैक्टिकली यूज करते हो ना वर्क एनवायरनमेंट के अंदर? हाँ करते हैं सर। स्टैट को यूज करते हो? हाँ करते हैं सर। इकोनोमेट्रिक गवर्नमेंट यूज करती है? हाँ करती है सर। तो कहने का मतलब जिन्हें प्रैक्टिकली अप्लाई किया जाता है, those tools, those disciplines are known as applied economics. वो अप्लाइड इकोनॉमिक्स के ही पार्ट कहलाते हैं बेटा। दूसरी बात करता हूं, तो क्या बोला मैंने यहां, दो बातें बोली सर। पहली बात तो ये इकोनॉमिक थ्योरी और business economic tool, other other tools को, अदर डिसिप्लिन को यूज करके बिजनेस अपनी डिसीजन कैसे लेता है, how business makes their decision, how business takes their decision, that branch is called applied economics. तो now the question is, जो एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, I am asking this question right now, please tell me. आपसे पूछा गया बिजनेस इकोनॉमिक्स, रिप्लाई चाहिए मुझे सब बच्चों का। Business economics is also known as, also known as option A, option B, option C, option D. Option A, B, C, D दे रहा हूं। The first word is economics is known as accounts, accountancy. Number two, statistics. Number three, applied economics. Number four, general economics. Tell me the right answer straight away.
Adarsh, Ayushi, Kaustubh, Kumkum, Payal, Sakshi, very good.
Applied economics.
समझ में आया? मतलब लॉजिक समझ में आया क्या बोल रहा हूं? क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर हाथ में होना चाहिए। अब यहां पर चेक करो, है ना।
Applied.
अब देखो यहां पे एक चीज दिखाता हूं, यहां पर मैंने चार ऑप्शन में से सिर्फ एक ही आंसर ठीक दिया है, बाकी तीन आंसर सेट बैठते ही नहीं। इसे बोलते हैं बेटा straight question. Let me show you कि मैं इसी क्वेश्चन को मोस्ट अप्रोप्रिएट कैसे बनाता हूं। टेल मी, रिप्लाई करना, ठीक है। अगर मान लो मैं इसमें से एक ऑप्शन गायब करने वाला हूं, I am just writing the stat की प्लेस पर मैं लिखने वाला हूं, let's have a look on the part. मैं लिख रहा हूं मैनेजरियल इकोनॉमिक्स। तो मैंने कुछ टाइम पहले ही बोला आप लोगों को कि business economics is also known as managerial economics. Now please tell me इसमें कितने आंसर ठीक है, एक या दो? तो बोलो बोलो बोलो, दो आंसर ठीक है। तो अब, अब देखो ये क्या बोलते हैं, जहां दो आंसर एकदम करेक्ट हैं, which one you have to choose now, which one is the most appropriate? Any idea of it? ये भी ठीक और ये भी ठीक, लेकिन ऑप्शन दो तो भर के नहीं आओगे। कौन सा करेक्ट है? Adarsh, Ayushi, Kaustubh, Kumkum, Payal, Sakshi, tell me कौन सा? Very good, Kaustubh, Kumkum, Payal. Reason reason reason, because managerial economics is also a part of applied economics. वो उसी का ब्रांच है भाई। अब घर में मैं बोलता हूं, घर में ग्रैंडफादर है, ग्रैंडफादर, उसके पास बाद नंबर आया पापा का, हमारे फादर का, उसके बाद नंबर आया हमारा। तो मुझे बताओ ऑप्शन में अगर बोला गया बताओ घर किसका है भाई, एग्जाम्पल के लिए अगर घर में ग्रैंडफादर का नाम दिया तो किसका नाम लिख के आओगे? ग्रैंडफादर, फादर का नाम दिया, किसका नाम लिख के आओगे? पापा का या ग्रैंडफादर का? If grandfather है तो क्या किसका नाम लिख के आओगे? ऑब्वियस ग्रैंडफादर का। तो वही कंसेप्ट, जब भी मोस्ट अप्रोप्रिएट चूज करना पड़े टेक्निक सीख लो। मोस्ट अप्रोप्रिएट चूज करने के लिए हमेशा सीक्वेंस याद रखो कि main branch, main last part किसका बनता है। बी इकोनॉमिक्स मैनेजर इकोनॉमिक्स कहलाती है, ऑप्शन करेक्ट है, मान लिया भाई, ठीक है मान लिया, लेकिन एट the end managerial भी किसका पार्ट बनता है? अप्लाइड का। The correct answer will be C now. Is it clear? समझ में आया कि मोस्ट अप्रोप्रिएट कैसे चूज करने होते हैं? Is it clear? बोलो बोलो बोलो, समझ में आया? Done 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 done, ठीक है। ये नोट हो गया सबका? आदर्श, आयुषी, कौस्तुभ, कुमकुम, पायल, साक्षी, नोट हुआ बेटा? डन, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। मैंने क्या रिकॉर्डिंग चालू की थी, नहीं की थी, क्या रखी? चलो ओके, एक सेकेंड, आगे बढ़ते हैं। एक नोट लिखो बेटा इसमें, राइट ए नोट लिखो, नोट में लिखो, राइट ए नोट लिखो, as business organisation as business organizations uses या business organization and their management, and their management, I can write the word managers. अब देख लो समझ में आ जाएगा। इकोनॉमिक्स पढ़ रहा हो, वर्ड आ रहा है बिजनेस बिजनेस बिजनेस, तो लिखो as business organization and their management uses the disciplines, discipline का मतलब tools, the theories of other, tools of disciplines of other subjects, I can write the word subject matter, देखो along with, along with the business practices, along with the business practices, भाई बिजनेस की प्रैक्टिस के साथ में business other subject matter, that means economics की थ्योरी, स्टैटिस्टिक्स, अकाउंट, इसको यूज करता है। इसीलिए it is also known as, this is also termed as, आप अपनी बी इकोनॉमिक्स को क्या बोलते हो, तो मैनेजरियल इकोनॉमिक्स। तो एग्जाम में क्वेश्चन में अगर अप्लाइड वर्ड मिले वो भी ठीक है, मैनेजरियल मिले वो भी ठीक है। एंड थिंक लाइक दिस, अगर क्वेश्चन में अप्लाइड वर्ड नहीं होता तो क्या टिक करके आते, बोलो बोलो बोलो। अगर क्वेश्चन कौन सा लिखे थे, मैनेजरियल लिख करके आते। वेरी गुड क्वेश्चन, समझ में आ गया। तो वर्ड क्या लिखा, it is also called as managerial economics. समझ में आया कि नहीं? Is it clear? Done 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 done, रुक जा, क्लियर क्लियर क्लियर, समझ में आया कि नहीं? डन। अच्छा, अब मैं कुछ गोल्डन वर्ड लिख रहा हूं बेटा, ये गोल्डन वर्ड लिख लो, कहीं बुक में लिखे हुए नहीं है। मैंने गोल्डन वर्ड इसलिए बोलता हूं, रीजन इज, गोल्डन वर्ड्स कहने का मेन पर्पस मेरा ये है, एग्जाम में वर्ड्स मोस्टली हर एक क्वेश्चन में दिख जाते हैं, लेकिन वहां पर एग्जाम में क्वेश्चन को स्पीडली पढ़ते टाइम हम इन वर्ड्स को डिफरेंशिएट नहीं कर पाते, हमें लगता है कोई टाइपिंग मिस्टेक होगी। Remember why I am saying economic and economics, तो बच्चा बोला अरे यार ये इकोनॉमिक्स ही बोल रहा है, लेकिन क्या हुआ इसमें वर्ड छोड़ दिया इसने। ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, ये वर्ड्स अलग होते हैं, इसलिए वर्ड को लिख लो ताकि तुम्हें क्लैरिटी मिले अपना कंसेप्ट आगे पढ़ने से पहले। आगे पढ़ाने से पहले इस पार्ट को लिख लो। ये गोल्डन वर्ड्स हैं। Number one, write the first word, write the word, first word is economic, और मैं आपसे पूछूंगा क्या होते हैं। नंबर टू, हमें करनी है तैयारी, preparation. Number two is economy, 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 economic. Third लिख रहा हूं इकोनॉमिक्स, फोर्थ लिखता हूं मैं इकोनॉमिस्ट। ये चारों वर्ड सिमिलर लगते हैं ऑलमोस्ट रीडिंग के टाइम पर, लेकिन इनके मीनिंग अलग अलग है। Can you please tell me the first one, what is the meaning of economic? पैसा पैसा। What is the meaning of economic? Tell me, any idea? Budget के अंदर। और बोलो Kaustubh, very good, nice. Adarsh, Ayushi, Kumkum, Payal, Sakshi, बाकी बताओ इकोनॉमिक का मीनिंग क्या होता है? I want to know the exact meaning, any idea of it? पूछूं, सुनना। इकोनॉमिक मतलब each and everything, each and everything around you which can be measured in terms of money. याद रखना इसका मीनिंग, हर वो चीज जिसे आप पैसे में मेजर कर सकते हो, माप सकते हो। Can you please tell me this pencil, is this pencil is having a price value और not, economic money value और नॉट? बोलो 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 बोलो। यस, इट इज कॉल्ड, क्या बोलोगे इसको? Economic. Remember, your salary, your income, your wages, your consumption, your investment, all these factors are known as economic factors. The reason is, write the word, लिखते हैं इसमें। तो what is economic बेटा? हिंदी में बोलते हैं आर्थिक, that means पैसा। तो लिखो everything which can be measured, which can be measured in terms of money. हर वो चीज जिसे आप पैसे में मेजर कर सकते हो, that thing will be known as, उसे क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं इकोनॉमिक कहते हैं बेटा। The term is known as economic. याद रहेगी ये बात है। ओके, नंबर टू, क्या यहां पर भी मीनिंग में गलती कर दी? इकोनॉमिक्स का मतलब खाली इकोनॉमिक क्या गैस लगा दिया, ऐसा कुछ होता है? नो। बट उससे पहले बात करता हूं इकोनॉमी क्या होती है। टेल मी, आपने दो वर्ड सीखे हैं, एक होता है कंट्री, एक होता है इकोनॉमी। क्या ये दोनों मतलब सेम होता है? टेल मी, रिप्लाई करो। आदर्श, आयुषी, कौस्तुभ, कुस्तुम, पायल, साक्षी, रिप्लाई करो बेटा। क्या कंट्री और इकोनॉमी सेम होता है? कुमकुम is saying yes. कुमकुम ने कुछ बोला नहीं, अच्छा नहीं। Tell me, tell me, tell me. Adarsh reply कर। आयुषी, कौस्तुभ, कुमकुम, और बोलो। यस आदर्श, नियर बाई। बाकी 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 कौस्तुभ, एनी आइडिया? क्या रिप्लाई दो यस और नो में। क्या इकोनॉमी और कंट्री सेम होती है? नॉर्मली हम बोलते हैं Indian economy, India is a country, क्या दोनों का मीनिंग सेम है? नहीं नहीं। साक्षी वेरी गुड, नहीं। कौस्तुभ नहीं। कुमकुम सेम होती है? पायल सेम होती है? नो। तो क्या होती है समझे?
नहीं।
समझते हैं, वेरी गुड। अब सुनना ध्यान से बात को गाइस, ऑलवेज रिमेंबर, अगर ये दोनों सेम होते तो हमेशा इनके वर्ड को रिप्लेस किया जा सकता। India is a country but Indian economy, US is a country US economy, Japan की इकोनॉमी, चाइनीज इकोनॉमी, दुनिया के अंदर हर एक कंट्री की अपनी इकोनॉमी होती है। इकोनॉमी का मीनिंग कंट्री नहीं होता, हिंदी में बोलता हूं अर्थव्यवस्था और देश में फर्क है। देश कंट्री, अर्थव्यवस्था बोलते हैं इकोनॉमी को। तो इकोनॉमी का मीनिंग क्या होता है? ऑलवेज रिमेंबर, आज के हमेशा याद रखना बेटा, ओनली दैट पार्ट, लिख लो, only that part of a country, किसी देश का सिर्फ वही हिस्सा which can be measured, which can be measured in economic terms. Economic बोले तो पैसा, जिसे इकोनॉमिक टर्म्स में मेजर कर सकते हो। मतलब सर कहने का मतलब ये हुआ कि पूरा देश इकोनॉमी नहीं कहलाता। आंसर इज नो, पूरा देश इकोनॉमी नहीं कहलाता बेटा। इकोनॉमी का सिर्फ, कंट्री का सिर्फ वही हिस्सा इकोनॉमी कहलाता है जिसे आप इकोनॉमिक टर्म्स, मॉनेटरी टर्म्स में मेजर कर सकते हो। Like can you please tell me consumption? जब आप एग्जांपल मोदी जी बोलते हैं, प्यारे भाइयों बहनों, रिमेंबर, प्यारे भाइयों बहनों, हमारे देश की इकोनॉमी, अरे देश की इकोनॉमी का मतलब क्या है? बढ़ रही है, गिर रही है। Example, can you have a answer? COVID nineteen, during the period of COVID nineteen, COVID nineteen lockdown के टाइम पीरियड में इंडिया के अंदर हमारी इकोनॉमी का, इकोनॉमी बोल रहा हूं, हमारी इकोनॉमी का GDP level, what is GDP? Gross domestic product. Gross बोलते हैं सम टोटल को, प्रोडक्ट बोलते हैं प्रोडक्शन या इनकम। ये समझाऊंगा लॉजिक इसका। प्रोडक्शन बोलूं, इनकम बोलूं, रिमेंबर, प्रोडक्शन बोलूं, इनकम बोलूं, एक्सपेंडिचर बोलूं, ऑल आर सेम। क्या बात कर रहे हो, कुछ भी बोल रहे हो? नहीं sir, I am having reason behind it and the theory of J M Keynes. ऐसे कुछ भी नहीं बोलने वाले हम इकोनॉमिक्स में। दूसरा वर्ड तो D is called domestic income. Domestic मतलब डोमेस्टिक मतलब डोमेस्टिक टेरिटरीज के अंदर, तो मतलब इंडिया की domestic territory, that mean domestic boundaries के अंदर जो भी गुड्स एंड सर्विस बनी, उनको बेचने के बाद जो भी पैसा आया उसका sum total, the gross will be known as domestic income. तो क्या बोला गया कि जीडीपी ना ड्यूरिंग द कोविड नाइनटीन माइनस ट्वेंटी सेवन तक चली गई थी। सोचो, do you know any idea about it कि GDP is GDP is an indication of your pocket. हम आपकी पॉकेट में कितना पैसा है कितना नहीं है, this will be decided by the GDP. मतलब जीडीपी अगर जीरो तो समझ लो तुम्हारी पॉकेट भी जीरो, और अगर जीडीपी माइनस में गई मतलब तुम लोन के अंदर जी रहे हो, तुम्हारे तुम्हारे पास खुद का कोई पैसा नहीं है, तुम यहां से ले रहे हो वहां से ले रहे हो और खर्च कर रहे हो, that is called minus GDP. और जहां पर एक टाइम पर इन द मार्च, सुनना प्रैक्टिकल बात सुनते हैं, मार्च 2020, रिमेंबर मार्च के अंदर लॉकडाउन से पहले, द फर्स्ट लॉकडाउन से, जनता कर्फ्यू से पहले इंडिया की जीडीपी यहां याद रखना फाइव परसेंट के करीब थी, फाइव पॉइंट टू वन फाइव के करीब पहुंच चुकी थी। लेकिन जैसे लॉकडाउन हुआ था नेक्स्ट डे जीडीपी क्या हो गई थी, फोर पॉइंट सेवन फाइव।
और लोग डर रहे थे अरे पांच के करीब नहीं आनी चाहिए। बेटा माइनस तक गई है इकोनॉमी की जीडीपी। और ये ध्यान रखना, कोई अगर बोलेगा ना कि क्राइसिस क्या होता है, किसी भी इकोनॉमी का क्राइसिस का मीनिंग क्या होता है, जब किसी कंट्री के अंदर what is the meaning of crisis, बोलते हैं मंदी बोलते हैं। 1991 में इंडिया में आया था the Indian economic crisis, remember 1929 के अंदर पूरे वर्ल्ड में आया था, दुनिया भर में आया था। Even the developed nation like US, UK, Japan, Germany, Mexico, ये भी नहीं बच पाए थे। तो मतलब क्या होता है इसका, तो मतलब क्या हुआ इसका जानते हो? Always remember the word crisis. है कोई कभी पूछा आप लोगों ने, अरे क्राइसिस आया, क्राइसिस का मीनिंग क्या बोलो, बोलते हैं मंदी। अरे मंदी का मीनिंग क्या होता है? जब किसी, याद रखना इसके बाद, जब किसी इकोनॉमी के अंदर, कंट्री नहीं बोल रहा, जब किसी इकोनॉमी के अंदर प्रोडक्शन लेवल गिर जाता है, जब प्रोडक्शन गिरेगा तो can you please tell me, जब प्रोडक्शन नहीं होगा तो क्या एम्प्लॉयमेंट होगा? रोजगार, लोगों को काम मिलेगा? नहीं मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट डाउन। एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा तो इनकम होगी? नहीं सर, इनकम भी डाउन। जब काम ही नहीं तो पैसा कहां से आएगा? जब इनकम नहीं तो खर्चा होगा क्या? नहीं सर। तो जब किसी इकोनॉमी में प्रोडक्शन, एम्प्लॉयमेंट, इनकम, एक्सपेंडिचर, ये चारों गिरना शुरू हो जाते हैं ना, that term is known as economic crisis. तो सर क्या इसका मतलब ये हुआ कि ड्यूरिंग 2020 हमने क्राइसिस फेस किया? हाँ किया, और किसी ने इस बात को बोला ही नहीं आज तक, रिमेंबर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, इकोनॉमी का मीनिंग क्या होता है? इकोनॉमी का मीनिंग कंट्री का वो पार्ट जिसे आप इकोनॉमिक टर्म्स में मेजर कर सकते हो, हर वो चीज। But can you please tell me, मेरे इमोशन, तुम्हारे इमोशन, तुम्हारी सैडनेस, तुम्हारा वेलफेयर, तुम किसी का भला कर रहे हो, वेलफेयर कर रहे हो, क्या ये इकोनॉमी का पार्ट कहलाएगा? टेल मी, कंट्री का पार्ट तो है। No, it is not a part of economy. और इकोनॉमी में वही चीजें आती हैं जिसे आप मनी मेजरमेंट कर सकते हो। बोलो क्लियर, समझ में आया कि नहीं? Is it clear? Done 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 done, nice. The next one is very good. Next word is economics. अच्छा, क्या मैंने इकोनॉमिक के आगे एस लगा दिया, ऐसा कुछ है? नो, इसका मतलब क्या निकल गया? गाइस ऑलवेज रिमेंबर, इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट है, इसकी बहुत सारी ब्रांचेज हैं, अप्लाइड इकोनॉमिक्स, जनरल इकोनॉमिक्स, जो आप पढ़ चुकी हो इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, ठीक है, लेकिन उसका रिवीजन दोबारा भी कवर हो जाएगा आपके यहाँ पे। तो वर्ड क्या आता है, इकोनॉमिक्स क्या है? क्या मैं बोल सकता हूँ economics is that subject matter, कि वो सब्जेक्ट मैटर है where, where study है, where it deals with, which deals with, I can write the word where deals with लिखता हूँ, वर्ड चेंज करता हूँ, मैटर विच डील्स विद, अब एक वर्ड आएगा, ध्यान सुनना ध्यान से बात को, which deals with the economic problems. अगला क्वेश्चन पूछने वाला हूं मैं, वर्ड मैंने इकोनॉमिक लिखा है, देखना इकोनॉमिक्स में लिख रहा हूं, economic problems and economic issues, economic problems and economic issues of a country लिखूं, इकोनॉमी लिखूं, ऑफ एन इकोनॉमी।
यस, तो चेक करो बेटा, इसमें तीनों वर्ड आ गए, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमी, इकोनॉमिक। तो क्या बोलता हूं, वो सब्जेक्ट जहां पर, क्या आपने कभी अपने चैप्टर्स के नाम देखे? हाँ देखे हैं सर। बेटा ये चैप्टर या तो प्रॉब्लम है या इश्यू है, चेक करो, या तो प्रॉब्लम या इश्यूज, और इन्हीं प्रॉब्लम इश्यू को इकोनॉमिस्ट डील करते रहते हैं। तो माय क्वेश्चन इज, क्या इकोनॉमिक प्रॉब्लम और इकोनॉमिक इश्यू सेम होते हैं क्या? क्या प्रॉब्लम और इश्यू, प्रॉब्लम बोले समस्या, इश्यू बोलते हैं मुद्दे को, ये मीनिंग हुआ? नहीं, ये मीनिंग नहीं हुआ। दिल्ली में पॉल्यूशन एक टाइम पे प्रॉब्लम थी, आज क्या बन गया? टेल मी, इश्यू बन गया। पॉवर्टी, इकोनॉमी में पॉवर्टी, गरीबी एक टाइम पे तो क्या होगी, प्रॉब्लम ही थी ना, अब क्या बन गई? Issue. कोविड नाइनटीन, कोरोना कोविड की बात सुनी ना, Covid nineteen, nineteen word is denoting the 2019। जब इंडियन गवर्नमेंट को पता था कोविड फैल रहा है, इन 2019 में ही कंफर्म हो गया था एट द एंड ऑफ 19, तो क्यों तब भी इन्होंने इंटरनेशनल फ्लाइट्स बंद नहीं की? पता रहा चाइना में वायरस फैल चुका है, तब भी इंटरनेशनल फ्लाइट बंद नहीं की। Logical, a clear failure of policies ये दिखता है। देखो ये क्या होती है, मुंह से बोलना और प्रैक्टिकल देखने में फर्क होता है। तो क्या बोला सर, प्रॉब्लम और इश्यू में फर्क होता है, तो वही प्रॉब्लम और इश्यू कौन से वाले, इकोनॉमिक, जिनका रिलेशन पैसे से हो, वो इकोनॉमिक प्रॉब्लम और इकोनॉमिक इश्यूज जिसे जिस सब्जेक्ट में पढ़ते हो, दैट सब्जेक्ट इज कॉल्ड, क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक्स कहा जाता है उसको। एंड इकोनॉमिक्स की बहुत सी ब्रांचेस है। Next one is the word is economist. Economist बोलते हैं अर्थशास्त्री को। मतलब मैंने अभी कुछ टाइम पहले बोला कि ये सारी थ्योरीज इकोनॉमिस्ट की दी हुई हैं, विच मींस दैट वो लोग जो डॉक्टरेट की डिग्री कर रहे हैं, रिमेंबर, और इकोनॉमिक्स के ऊपर, इकोनॉमिक्स के ऊपर रिसर्च करें, प्रॉब्लम इश्यू को सॉल्व करने के लिए इस पर रिसर्च कर रहे हैं, those person who studied the problem of economy, the economic problem of economy and इसकी problem of problem and issues of economy, तो वो कौन है? वो पर्सन कहलाते हैं इकोनॉमिस्ट। बोलो चार वर्ड याद रहेंगे तुम लोगों को, डिफरेंस याद रहेगा, economic, economy, economics, economist. Clarity? Done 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 done. Others done. Ayushi, Kaustubh, Kumkum, Payal, Sakshi, done बेटा? ओके, आगे बढ़ सकते हैं। चलो चलो चलो, नोटेड नोटेड। आओ अब लिखते हैं अपने यूनिट नंबर वन का फर्स्ट पार्ट, पहला पार्ट, क्योंकि यूनिट नंबर वन दो पार्ट में डिवाइड है, दोनों पार्ट खत्म, चैप्टर खत्म, याद रखना। ओके, फर्स्ट लिखो बेटा, हेडिंग बनाओ, नेचर, दो पार्ट में है, एक है नेचर, एक है स्कोप। नेचर एंड स्कोप किसका? इकोनॉमिक्स का नहीं, Business Economics का।
The nature and scope of business economics. तो हमें Business Economics का मीनिंग तो पता है, but what is the meaning of nature and scope? अरे एक बात बताओ, कोई तुम्हें कहता है अरे भैया बताओ कौस्तुभ भैया तुम्हारा नेचर कैसा है, ठीक है। Nature means your behaviour, nature means your behaviour. Nature कहने का मतलब बिहेवियर कैसा है। तो I am saying the nature of business economics, that mean simply means that कि Business Economics का बिहेवियर कैसा है, बिहेवियर कैसा है। पहला वर्ड, जब बात बोलते हो स्कोप की, I am writing two words. Number one is nature का मींस क्या होता है, it is called behaviour, and scope means, scope का मतलब योर बाउंड्रीज, कि तुम्हारे पास जब तुमने कॉमर्स लिया तुम्हारे पास क्या क्या स्कोप था। स्कोप बोले तो व्हाट आर योर बाउंड्रीज, तुम क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, that will be termed as your boundaries. तो दो पार्ट में पढ़ेंगे इस पार्ट को, Business Economics के स्कोप और Business Economics की नेचर। तो I am starting the word nature. तो नेचर में दो बातें आती हैं। जब हम बोलते हैं कि बी इकोनॉमिक्स का nature, it simply means that कि आप बी इकोनॉमिक्स में पढ़ने क्या वाले हो, या Business Economics को क्या कितने पार्ट में पढ़ने वाले हो। तो वर्ड आता है the subject matter of B economics. क्या बोला मैंने? नेचर बोले तो बिहेवियर, बिहेवियर बोले तो भाई तुम कैसे हो, तुम में क्या है, तुम्हारा बिहेवियर कैसा है, रिमेंबर कैसे डील करते हो, किस चीज को डील करते हो, रिमेंबर, और कैसे डील करते हो। लिसन टू मी, जब सामने प्रॉब्लम्स आती हैं, इश्यूज आते हैं, तो how you deal with those problems and issues, that will be termed as, उसे कहा जाता है तुम्हारा nature. Remember, so why I am saying this कि Business Economics का nature, that simply means Business Economics में क्या-क्या चीजें आती हैं। हालांकि बता देता हूं, Business Economics आपको अभी कंप्लीट नहीं दिया गया है, एक छोटा सा पार्ट दिया गया है पढ़ने के लिए। इसका एडवांस वर्जन तो आप आगे एडवांस में पढ़ने वाले हो बाद में आके, रिमेंबर। तो यहां जितना अच्छा पढ़ोगे आगे जाके उतना ही स्ट्रोंग होने वाला है। प्रैक्टिकल पे आते हैं। तो why I am saying subject matter, तो बी इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट मैटर में क्या आता है, स्कोप की बात अभी नहीं करूंगा, स्कोप के बाद में करूंगा, अभी नेचर की बात करूंगा। तो नंबर वन, जनरली जब आप इकोनॉमिक्स वर्ड सुनते हो तो अक्सर लोग बोलते हैं कि इकोनॉमिक्स के दो पार्ट होते हैं, याद है ये पढ़ा हुआ है। इकोनॉमिक्स ना दो तरह की होती है, एक होती है माइक्रो, एक होती है मैक्रो। और इवन इकोनॉमिक्स की स्टार्टिंग पढ़ाने के लिए की जाती है कि इकोनॉमिक्स वर्ड कहां से आया, रिमेंबर, ओइकोनोमिया से आया। ओइकोनोमिया का मतलब क्या होता है, household disposable income, household कैसे इनकम को डिस्पोज करेगा, माइक्रो वर्ड माइक्रो से आया, मैक्रो वर्ड मैक्रो से आया। ये एग्जाम में नहीं आने वाला, ये कहानी इलेवन ट्वेल्थ की थी। कोई अब ये बोले ना कि आओ इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ रहे तुम, प्री इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो, तो फर्क क्या होगा? हाँ, वर्ड तो माइक्रो मैक्रो आएगा, बट यहां माइक्रो इकोनॉमिक्स या मैक्रो इकोनॉमिक्स बोलने के लिए क्या बोलना पसंद करेंगे या बोलना चाहेंगे, द वर्ड इज, सब्जेक्ट में फर्स्ट लिखेंगे micro branch of B economics.
That is the first branch is called micro branch of economics, नहीं, micro branch of B economics, and number two macro branch of B economics. Number two is macro branch किस ऑफ Business Economics. तो अगर मॉड्यूल में लिखा मिले ना इकोनॉमिक्स, माइक्रो इकोनॉमिक्स, तो समझ जाना that simply means that the micro branch and macro branch. और गाइस प्लीज टेल मी, अब मैं तुम्हें यहाँ पे डिफरेंशिएट बता रहा हूँ, क्या डिफरेंशिएट आ गया, क्या डिफरेंस इस पार्ट के अंदर, सुनना, सुनते रहना। <clears throat> तो मेरा पहला पार्ट लिखता हूं, मैं स्टार्ट करता हूं। चलो फर्स्ट मैंने लिखा micro branch, I can also write it as micro economics, but यहां पर माइक्रो इकोनॉमिक्स लिखने का मीनिंग वो सेम मीनिंग नहीं होगा जो आपने अपने स्कूलिंग में पढ़ा है। यहां पर लिखने का मतलब होगा micro branch of B economics, macro branch of B economics. अब मैं पूछता हूं, रिप्लाई करना, रिप्लाई करना, माइक्रो इकोनॉमिक्स किसको बोलते हो? पढ़ के आ चुके हो, any idea, whatever you have, tell me what is the meaning of micro economics. तो बोलो बोलो बोलो, what is the meaning of micro economics? Adarsh, Ayushi, Kaustubh, Kumkum, Payal, Sakshi, बता बाकी
Basic economics.
कौन सी बेसिक इकोनॉमिक्स? अच्छा, और Kaustubh, what do you mean by micro economics? I am not asking अब तुम तुम क्या जो एक इंडिविजुअल के लिए होता है। Nice, very good. Kaustubh, Payal, Sakshi, reply करो बेटा। आयुषी, पायल के जब इंडिविजुअल की बात करते हैं, एग्जैक्टली पायल, यस बेटा। बात करने का मतलब क्या है, एक बात बताओ, पूछता हूं, मैं बोलता हूं यही मीनिंग पढ़ा नहीं पढ़ा, सुनना ध्यान से बात को, और कैसे ये वाला डिफरेंट है उससे, ये भी समझना ध्यान से। तो पहले ये जानो कि क्या पढ़ा है, फिर समझो कि ये अलग कैसे है, ठीक है, तभी तभी क्लैरिटी मिलेगी, वरना क्लैरिटी नहीं मिलेगी। मीनिंग लिख दूंगा काम से काम काम नहीं बनने वाला, समझना पड़ेगा। पहली बात सुनना जो बोलने वाला हूं। अभी हमने थोड़ी देर पहले कुछ बोला था, देखो क्या बोला था सर। तब इकोनॉमिक्स में क्या आता है? Economics deals with the economic problems and economic issues. तो I am saying the word economic problem and economic issues of an individual. तो उसे याद करो, ये सेम लाइन लिखते थे वहां पे, सेम टू सेम लिखते थे, micro economic studies with the economic problem and economic issues of an individual. Remember, macro में लिखते रहे macro economics deals with the economic problem and economic issues of the entire economy. ये मीनिंग थे वहां के, क्या वो सेम मीनिंग यहां लिख दूं? बेटे वो जनरल इकोनॉमिक्स के पार्ट थे, बेशक माइक्रो मैक्रो वर्ड आया लेकिन मीनिंग सेम नहीं है। क्या इंडिविजुअल में मैंने बिजनेस वर्ड यूज किया? नहीं किया। यहां पर कौन सी इकोनॉमिक्स है? Business economics. तो वर्ड ये निकल के आता है कि माइक्रो ब्रांच क्या होती है, तो डिफरेंट कैसे सुनना पहले इसे लिखवाता हूं इस पार्ट को वाला। तो micro branch deals with how and how a single business unit, not individual. Okay, वहां पर इंडिविजुअल, अच्छा, any idea of the word individual in economics?
कि इंडिविजुअल का इकोनॉमिक्स में मीनिंग क्या बनता है, मतलब क्या निकलता है, जानते हो? कंज्यूमर या producer. Why you are writing the word individual only in the economics? That simply means that whether it is a consumer or an producer. तो मैम कंज्यूमर या प्रोड्यूसर की बात करते थे, but when the term is कि जब Business Economics पढ़ रहे हो तो इकोनॉमिक्स के लिए तो आ गया इंडिविजुअल वर्ड, ठीक है, बट व्हाट अबाउट बिजनेस?
Consumer.
तो यहाँ पे लाइन आती है बेटा, अब सुनना, मीनिंग बदल गया, मीनिंग बदल गया। इकोनॉमिक्स का तो वही रहेगा। बी इकोनॉमिक्स में माइक्रो ब्रांच में क्या लिखा है, चाहे मॉड्यूल चेक कर लेना, लिखना, नोट करवाता हूं, लिखो, लिखो this branch that is the micro branch, लिखना चालू करो, लिखो this branch deals with, deals with, deals with the problems and issues, the problems and issues, word आएगा of a single business unit, of a single बोलो तो इंडिविजुअल, अब आ गया word business unit. I am not talking about consumer here, याद रखना, we are not going to talk about consumer here, हम बात करेंगे ओनली बिजनेस की। तो क्या बोलेंगे, ए सिंगल बिजनेस यूनिट, उसकी प्रॉब्लम और इश्यू को डील करता है आपका माइक्रो ब्रांच। और आई कैन ऑल्सो राइट, इस लाइन को लिखने का एक और तरीका भी है, दैट मीन्स लिख लो how it deals, this branch deals how a single business unit, a single business unit takes its decision, it takes the, makes its decision, takes और makes आते हैं, makes its decision by using, by using the economic theories, by using the economic theories and और क्या other tools. जो आपने स्टार्टिंग में मीनिंग लिखा उस वर्ड को हमने कनेक्ट कर दिया सिर्फ और सिर्फ सिंगल वर्ड से, that is single business unit. And this branch of B economics is called the micro branch, और I can also write the micro economics branch, कौन सी, ऑफ बी इकोनॉमिक्स। बोलो क्लैरिटी मिली? अभी नहीं मिलेगी, एग्जांपल लिखवाता हूं इसके ऊपर पहले मैं। नोट कर लिया? Noted, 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 done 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 done, noted noted noted, कर रहे हो सर, क्यों कर रहे हो? ओके, ये मीनिंग किसका हुआ? माइक्रो का, जबकि वहां पर माइक्रो का मीनिंग पढ़ के आए इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, that branch of economics which deals with, which studies the problem and issue of an individual, that means consumer और प्रोड्यूसर दोनों, यहाँ सिर्फ पढ़ा था ओनली बिजनेस यूनिट्स। तो लिखे, बोलू बोलू बोलू, चलो लिखो बेटा, मेक एन एग्जांपल है, फिर मैं तुमसे क्वेश्चन पूछने वाला हूं।
अच्छा, एक इंडिविजुअल बिजनेस को, एक इंडिविजुअल बिजनेस बोले तो कोई कंपनी हो सकती है, कोई फैक्ट्री हो सकती है, उसको कौन कौन सी प्रॉब्लम और इशू झेलने पड़ते होंगे? सोच, रैंडम एग्जांपल लगाओ। क्या मुझे बताओ प्रोडक्ट का प्राइस क्या रखें, that is pricing of a product. क्या प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करने में प्रॉब्लम आती है नहीं आती? क्या ये प्रॉब्लम है या नहीं है? है ना? टेल मी। उसका प्राइसिंग, रिमेंबर, उसकी marketing, marketing of a product. Check कर लो बेटा, पूरा डिफरेंट चल रहा है यहां से कंसेप्ट। नेक्स्ट इज प्रोडक्ट की पैकिंग कैसी होगी, प्रोडक्ट पैकेजिंग। और भाई एग्जांपल, जो लैंड लेबर कैपिटल काम कर रहे हैं उनके प्राइस क्या होंगे, फैक्टर प्राइसिंग, रिमेंबर। और other decisions relating with example plant का लेआउट, प्लांट बनाने वाले हो उसका लेआउट कैसा बनेगा, कितना कॉस्ट है, कितना प्रोडक्शन है, रिमेंबर प्लांट लेआउट, उसके फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, उसकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, उसकी टेक्निकल प्रॉब्लम्स, क्या ये सारी चीजें एक इंडिविजुअल बिजनेस यूनिट को फेस नहीं करनी पड़ती क्या? करनी पड़ती है सर। तो that branch which deals with all kind of problems of an single या individual business unit, those that branch of B economics is called the micro branch of B. बोलो मिला आंसर, क्लियर हुआ? I am taking some pictures, note करो, मैं तुम्हारी पिक्चर निकाल तो याद रहेगा। एक सेकंड, चलो अच्छा, प्रोडक्ट पैकेज नोट करो इसको बेटा, चलते हैं फिर आगे। नोट करके डन कर देना। और अभी स्टूडेंट जुड़ते रहेंगे, जो हम कंटिन्यू रखेंगे क्लास को। अब बच्चे जो भी आते रहेंगे उन्हें बैकअप मिलता रहेगा और क्लास चलती रहेगी बेटा। ओके, बार बार हम इस टॉपिक के ऊपर रिपीट में नहीं आएंगे। अब जो चालू हो गया वो चालू हो गया, अब सिलेबस एंड तक चलता रहेगा ये पार्ट ऐसे।
अरे इसका आप डालोगे बैकअप?
हाँ बैकअप मिलेगा बेटा, अपलोड हो जाएगा ऐप पे, Business Economics के फोल्डर में, वहां पर ये क्लास आपको क्लास के बाद में एक घंटे बाद दिख जाएगी वहां पे।
Yes sir.
चलो खुल जा भाई, इमेज नहीं खुल रहा, इमेज निकाल रहा हूं मैं तो। Wait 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 wait, example product का प्राइसिंग कैसा हो। अब बताओ ना, प्रोडक्ट से कनेक्टेड डिसीजंस, रिमेंबर पैकिंग के रिगार्डिंग डिसीजंस, क्या ये डिसीजन इंडिविजुअल के नहीं है क्या, बिजनेस यूनिट के है ना?
दिक्कतें तो आती है ना। तो वो ब्रांच जो डील करती है किसी इंडिविजुअल बिजनेस यूनिट के प्रॉब्लम से, दैट ब्रांच इज कॉल्ड, उसे कहा जाता है micro branch of business economics. बोलो मिली क्लैरिटी, समझ में आया? हाँ या ना? अब बोलो हाँ या ना। हालांकि अभी तक मैंने कंप्लीटली नेचर की बात नहीं की है। नेचर में बात, नेचर में एक पार्ट है सब्जेक्ट मैटर, उसके बाद आएगा नेचर में कि इकोनॉमिक्स, जो बी इकोनॉमिक्स है, is it pragmatic in approach. Pragmatic बोलते हैं practical in approach. Is a science और नॉट, तो साइंस है तो कौन सी वाली साइंस है, आर्ट और नॉट, आर्ट है तो कौन सा है, डिपेंडेंट किसके ऊपर है, माइक्रो पर डिपेंडेंट, ब्रांच पर डिपेंडेंट है, तो उसको किससे अफेक्ट होता है, अफेक्टेड पॉलिसी कौन सी है, एनवायरनमेंट कौन सा होता है, बिजनेस एनवायरनमेंट किसको बोलते हैं, वो सारी बातें आएंगी नेचर के अंदर। रिमेंबर। चले आगे बढ़े, अभी मैं सिर्फ लिख रहा हूं सब्जेक्ट मैटर। चले आगे बढ़े, ओके लिखो बेटा। नेक्स्ट पे आओ, <clears throat> सेकंड हेडिंग two, number two and number two लिखो macro branch, macro branch of business economics. तो मैंने क्या बोला, जनरली पता गलती यहीं से हो रही है, शुरुआत से गलती कर रहे हैं बेटा स्टूडेंट्स। उन्हें लग रहा है कि भैया, उन्हें बताया भी जा रहा है कि बेटा जो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो ना वो सेम इकोनॉमिक्स है तुम्हारी। अगर सेम इकोनॉमिक्स है तो इसका वर्ड गलतियां होना स्वाभाविक है, पक्का होंगी, डेफिनेटली है, इट इज फॉर श्योर। क्योंकि रीजन इज मैक्रो इकोनॉमिक्स ये बोलती है, इकोनॉमिक्स वाली बात कर रहा हूं, जनरल इकोनॉमिक्स का मैक्रो ब्रांच ही कहता है वहां पर कि sir that branch of economics which deals with the problem and issue of the entire economy. But यहां पर मीनिंग एंटायर इकोनॉमी है ही नहीं। यहां वर्ड क्या दिखाता हूं, लिखो, नोट करते हैं उसको, समझ में आएगा। लिखो, लिखो दिस ब्रांच, लिखो this branch of business economics, this branch of business economics क्या करता है, लिखो डील्स विद, तो कैसे वर्ड है, how, how the environmental factors, how the environmental factors, that is business environmental factors, how the business environmental factors affects the decision, affects the decision of a business organization, मीनिंग बदल गया, देखो मीनिंग वहाँ अलग यहाँ अलग, तो, तो यही मीनिंग है। हाँ बेटे हाँ, इवन कौस्तुभ ने मुझे पूछा था ना सर एक पार्ट और था बीसीके वाला, कौस्तुभ बीसीके के चैप्टर नंबर टू के अंदर, बीसीके के चैप्टर नंबर पूछा था ना, बीसीके के चैप्टर नंबर टू के अंदर एक चैप्टर नंबर टू का नाम पता क्या है? बीसीके के चैप्टर टू का नाम है बिजनेस एनवायरनमेंट, और that environment word यही है बेटा। इसलिए इकोनॉमिक्स के चैप्टर वन के अंदर एनवायरनमेंट को ज्यादा डिफाइन नहीं किया गया, ये डिफाइन कर दिया बीसीके के अंदर। तो
सर वही वाले
yes, PESTLE, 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 yes, political, economical, technical, लेकिन क्वेश्चन का लेवल बदलेगा, ध्यान रखना।
P S T N
याद आया? क्वेश्चन लेवल बदल जाएगा। लाइक द आईएएस, आईएएस के एग्जामिनेशन में एट नाइन टेन के क्वेश्चन आते हैं, तो आईएएस इजी हो गया? नो, क्वेश्चन का लेवल बदल देंगे तुम्हारे पास में। सेम यहां पर भी होने वाला है। चलें तो भैया क्या, क्या लिखा, micro branch of B economics deal करता है किस चीज से? How the business environmental factors. Business factor बोले तो लिख लो नंबर वन। हालांकि एनवायरमेंट का मीनिंग क्या होता है? P E S T L E. तो पी का मतलब होता है बेटे लिखो पॉलिटिकल, पी बोले तो political, E for economic, S for social, T for technological, L for legal और E for other environmental factor.
political social technological legal ecological
तो अदर में डाल देता हूं मैं, एंड इकोलॉजिकल फैक्टर हो गया ना, उसमें सारे आ गए बेटा।
sir
I can use the word other environmental factors, you can use the word ecological factor. तो इकोलॉजी में क्या आ गया? बाकी बचे फैक्टर्स, सप्लायर्स, कस्टमर, ये किसमें आ गए सारे बचे हुए। भाई सप्लायर भी कौन है? आउटसाइडर या इंटरनल पार्ट बनता है? सोचो। कस्टमर भी कौन है? हमारे घर का? नो, आउटसाइड वाले फैक्टर, इकोलॉजिकल फैक्टर्स, मतलब इन सब फैक्टर्स के अलावा बाकी बचे फैक्टर किसमें डाल सकते हो आप? You can use the word other environmental factor. चले तो गाइस सुनना ध्यान से, अब ये सारे फैक्टर किस तरह से, दोस्तों सुनना ध्यान से, ये सारे फैक्टर किस तरह से एक बिजनेस की डिसीजन मेकिंग को अफेक्ट करते हैं, अफेक्ट कैसे करते हैं, that branch which deals with these factors is called macro branch of B economics. तो can you please tell me कि क्या एक बिजनेस को जब डिसीजन लेना हो अपने लिए तो क्या उसे सिर्फ माइक्रो ब्रांच देखनी होती है, मैक्रो भी देखना होता है? Tell me. Adarsh, Ayushi, Kaustubh, Kumkum, Payal, Sakshi, macro या मैक्रो दोनों? दोनों। दोनों। समझ में आया? तो एग्जाम्पल लिखो, let's take an example in this example. और आज हम ज्यादा नहीं करेंगे, आज इतना ही पढ़ेंगे। एग्जाम्पल लिख लो, कोई कल मैं लिखवाऊंगा इसके बाकी बचे parts. It's just a short class today, next next चलेंगे। लिखो, नोट करें, लिखो। First one is government policies, government की पॉलिसी, दैट इज गवर्नमेंट की टैक्सेशन पॉलिसी, गवर्नमेंट की सब्सिडी पॉलिसी। और एक बात बताना, क्या माइक्रो ब्रांच वाले फैक्टर्स को कंट्रोल किया जा सकता है? हाँ या ना? Yes, very good. That means can be control, can be controlled by business enterprises. लेकिन क्या मैक्रो कंट्रोल कर सकते हो? नो। तो इसका मतलब मैक्रो ब्रांच सिर्फ और सिर्फ अफेक्ट करती डिसीजंस को। अगर नॉलेज होगी तो बचोगे, वरना फंसोगे। रिमेंबर, सोचो ना, जितने सारे बिजनेस इंडिया के अंदर जिनको ये आइडिया था कि टैक्सेशन सिस्टम जीएसटी आने वाला है, अब अलग अलग टैक्स नहीं रहेगा, बदल जाएगा, तो क्या उनकी पॉलिसी वो पहले नहीं बना लेंगे? तो think about once again government की पॉलिसीज। दूसरा number two, the balance of payment, balance of payment, export से इंपोर्ट से कितना पैसा आया और इंपोर्ट करने के लिए कितना पैसा बच गया। Remember the current account, capital account दोनों आते हैं इसमें, करंट अकाउंट ऑफ बीओपी और capital account of balance of. Next, balance of trade, balance of trade. Next, national income, example लिख रहा हूं शॉर्ट में खाली। Next, unemployment level, tell me guys, poverty का लेवल। क्या ये सारे फैक्टर वो नहीं है क्या जो किसी बिजनेस के डिसीजन को अफेक्ट करते हैं? हाँ या ना? हाँ हाँ हाँ, यस सर, समझ में आ गया। इसीलिए इन्हें बोलते हैं macro branch of B economics. It means that, अब सुनना जो बोल रहा हूं, फटाफट रिवाइज करते हैं, मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूं, रिप्लाई करना। लेट्स टेक क्वेश्चन पूछते हैं, ऐसे नहीं बात करेंगे। आइए भैया, हमारे प्रैक्टिस जोन का question, let's frame a question.
Practice zone. Question number one, question number two एक पूछ चुका हूं पहले मैं। I am giving you a statement, I am giving you two question here, ठीक है, and you have to answer. चले ठीक है, लेट्स सपोज लिखता हूं मैं, लिखो इफ, लिखो the government of India, write the question, the government of India increases the excise duty. किसको बोलते हैं एक्साइज पता है? मैन्युफैक्चर नहीं बेटा, नहीं नहीं, वो क, वो कस्टम होती है, नहीं वो कस्टम होती है। एक्साइज बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग को, किसको बोलते हैं? मैन्युफैक्चरिंग पे एक्साइज के नाम से लगता है मैन्युफैक्चरिंग कस्टम वाला होगा, नहीं, मैन्युफैक्चरिंग पे लगने वाला टैक्स एक्साइज कहलाता है। तो क्या बोला इंडिया की इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, इंक्रीज कर दिया क्या excise tax from five percent to ten percent. तो इसका मतलब सोच के देखो, पांच से दस परसेंट कर दिया, दैट मीन्स मैन्युफैक्चरिंग पे लगने वाला टैक्स। तो जब टैक्स ज्यादा लगेगा तो प्रोडक्शन ज्यादा करेंगे वो लोग या कम करेंगे? प्रोड्यूसर कम करेंगे। तो अफेक्ट हुआ नहीं हुआ? बोलो।
हुआ।
तो लिखो such policy is a part of, क्या तुम्हें आंसर लिखने से पहले पता है आंसर? मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा इसमें, ठीक है, ऑप्शन की दो कैटेगरी देने वाला हूं, प्रैक्टिस करनी है बेटे, सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछेंगे हम, मतलब सिंपल भी सीखो और एडवांस भी सीखो। दो टाइप के ऑप्शन दूंगा, दोनों आंसर देना, ठीक है। पहला, फर्स्ट मैं सिंपल पूछने वाला हूं, रिप्लाई करना। Number one, micro branch of economics या B economics. Number two, macro branch of B economics. Number three, either A और B. Option D, none of the above. Tell me which one is the correct answer. Adarsh A, Kaustubh B. अब आएगा मजा। साक्षी बोलो बोलो, कौस्तुभ ने बी, आदर्श ने ए कहा। साक्षी कौन सा? बी। कुमकुम, पायल, आयुषी रिप्लाई करो, कौन सा आंसर है? बी। बी। पायल कह रही ईदर और B. Payal either A and B तब करते हैं जब दो में से एक दोनों ठीक होते हैं और ईदर का ऑप्शन मिल जाए तब, मतलब मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ईदर का ऑप्शन दे रखा हो। Very good, the correct answer is, ध्यान से सोचो, क्या यहां पर मैंने उस प्रॉब्लम की बात की जिसे बिजनेस कंट्रोल कर सकता है? गवर्नमेंट की पॉलिसी किसका पार्ट बनती है? Tell me.
मैक्रो ब्रांच। समझ में आया? तो मैक्रो ब्रांच अगर अफेक्ट करती है गवर्नमेंट की पॉलिसी, ट्रेड की पॉलिसी, क्या ये एक इंडिविजुअल फैक्ट्री बिजनेस कंट्रोल कर पाएगा इनको? नहीं, वो सिर्फ अफेक्ट होता है इनसे। समझ में आया क्या बोल रहा हूं? तो answer is B is the correct answer, not the A. A तो बनता तब जब मैं बोलता एग्जांपल के लिए एक की बात करता खाली। ऑप्शन नंबर नंबर टू देता हूं, रिप्लाई करना, ठीक है। अब देखना, ट्राई करना। चलो ऑप्शन बी, इसको क्वेश्चन ही पूछता हूं, ऑप्शन नहीं। Let's have a question on this clarity के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, रिप्लाई करना, बोलता हूं, लिखो बेटा। Reliance Industries Limited, that R I L, R I L is facing the issue issue of organizing organizing the managerial policies relating with relating with the pricing of a product. This deals with option A, option B, option option D. Option A is macro branch, option C micro branch.
C.
Is the answer? Next is general economics, statistics. Reply and class over. बताओ। कौस्तुभ ने आंसर दिया सी, आदर्श ने कहा सी, बाकी बताओ। Ayushi, Kumkum, Payal, Sakshi, tell me tell me tell me.
Sir micro branch.
बाकी रिप्लाई करो, समझ में आया? Answer is micro, is the correct answer. Clarity मिल गई। तो ये था बेटा सब्जेक्ट मैटर की बात, थोड़ा इंट्रोडक्शन की बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास थोड़ी लंबी रखने वाले हैं। अभी आज फर्स्ट क्लास ना शॉर्ट क्लास लिए मैंने, अब धीरे धीरे क्लास का टाइम बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो हेडिंग बनाओ नेक्स्ट क्लास के लिए। इकोनॉमिक्स के इस पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं, नेक्स्ट पार्ट बनेगा कि नेचर के कौन कौन से पॉइंट हैं, that is nature of business economics. और याद रखना इस चैप्टर में से कम से कम पांच क्वेश्चंस आएंगे, मिनिमम पांच क्वेश्चन फिक्स हैं इसमें से, जो कि किसी भी हाल।
सर ये पूरा पेपर एमसीक्यू।
हाँ बेटा ये पूरा एमसीक्यू।
हाँ, मैं लास्ट के पेपर थ्री एंड फोर आपके एमसीक्यू हैं, first and second paper subjective होते हैं बेटा, ठीक है। तो कल इकोनॉमिक्स नहीं, कल हम लेंगे लॉ की क्लास। मॉर्निंग में कल लॉ वाली क्लास होगी। कल लॉ में हमारा ऑलमोस्ट फर्स्ट छोटा सा पार्ट खत्म हुआ है। कल लॉ में एक नया चैप्टर चालू होगा and that is called offer. तो वहां चालू करना, ऑफर के अंदर केस स्टडी पढ़ाऊंगा कल, ठीक है। Okay, thank you very much, see you, take care. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में टुमारो, बाय बाय। और ये क्लास ऐप पे अपलोड हो जाएगी, ऐप से डाउनलोड कर लेना। अब सिलेबस चालू हो गया, सिलेबस चलता रहेगा बेटा। आज संडे नहीं, आज संडे था इसलिए क्लास टाइमिंग चेंज है। तो मैं टाइमिंग दे दूंगा बेटा आपको मैं, आई लेट यू नो। अभी, अभी नोएडा का टाइम बना हुआ है टाइम टेबल, दिल्ली का बनाना बाकी है, दिल्ली का नहीं बना अभी, बना देता हूँ, ठीक है। सी यू. बाकी फैकल्टी से बात नहीं।
तो ये खाना क्या है?
हाँ ठीक है, मिलते हैं, मैं भेजता हूँ, bye bye, see you, bye bye.